गुड मॉर्निंग, हर हर महादेव। सुबह के 8:30 बज रहे हैं। आज थोड़ा लेट भी निकल रहे हैं और हमारी जो यात्रा है थोड़ा लेट से शुरू हो रही है, पर ठीक है, अच्छा है। और कल जो हमारी रात्रि विश्राम हुआ था वो हुआ था होटल सद्भावना में। हमें तो लगा यहाँ पे पता नहीं चार्जेस वगैरह कितने महंगे होंगे, क्या होंगे। वहाँ हम रहे, हमने दबा के खाना खाया। उसके बाद हमने बोला कि देख लेंगे सुबह में जो भी बिल बनेगा। उन्होंने बोला जो आपकी इच्छा है 201 रुपये वो दे दो, हमें नहीं चाहिए। वो तो पहले पकड़ने के लिए मना ही कर देता, उन्होंने साफ मना कर दिया था। फिर हमने 500 रुपये पकड़ा दिया, हमने कहा ठीक नहीं है। उन भैया से हमारी बातचीत वगैरह भी हुई और काफ़ी अच्छा लगा उनसे बात करके ना। रात्रि विश्राम जो हुआ था हमारा ये गुमखाल के पास हुआ था। गुमखाल मार्केट ये है, इससे ज़्यादा दूर नहीं थे, हम यहीं पे ही थे। यहाँ पे एक गर्मा गर्म चाय पियेंगे, चाय पीने के बाद फिर तब आगे बढ़ेंगे। तो सद्भावना होटल यहीं पे ही है। गुमखाल बाज़ार से चाय पानी पीने के बाद अभी बढ़ चुके हैं हम अपनी आगे की यात्रा में। आज मौसम भी ख़राब है और बादल भी लगे हैं, कहीं बारिश वगैरह ना हो जाए। यहाँ की बारिश से इतना बहुत ज़्यादा ठंड सी भी लग रही है जब बारिश हो रही है। और सामने प्यारे से गांव भी है, इन गांव का नाम तो अभी पता नहीं है, जब जाएंगे तब पता चल जाएगा। जाना हमने वहीं पे से ही है, रास्ता वो वहीं पे से कट रहा है ना। गुमखाल से सतपुली है 19 किलोमीटर के आसपास। तो आज हमारा जो नाइट का विश्राम होगा वो शायद सतपुली में हो सकता है या उससे आगे जाने की कोशिश करेंगे। यहाँ के जो गांव है कितनी प्यारी लोकेशन में बसे हैं और इन गांव का भी तो नाम नहीं पता, जब आगे की तरफ जाएंगे फिर नाम भी बता देंगे। पर ऐसी जगहों में होता क्या है कि ऐसी जगहों में ना पानी की थोड़ा दिक्कत रहती है। जैसे इस पहाड़ी के इस तरफ को ऊपर की तरफ अगर जो आप ये गांव दिख रहे होंगे ये है कोटल मंडा, और ये जो नीचे की तरफ पूरा गांव फैला था ये है गौर गांव। गुमखाल से 2 किलोमीटर नीचे की तरफ आए हैं। यहाँ पे एक ढाबा है, यहाँ से एक एक पराठा खा के और साथ में एक एक चाय पी के फिर दोबारा से आगे बढ़ेंगे। तो जब से हमने हरिद्वार से यात्रा शुरू की है तब से सुबह नाश्ता और लंच हमने किया नहीं, तो आज बोला यहाँ पे पराठे और साथ में दही और एक एक गर्मा गर्म चाय। तो मेरी तो इच्छा नहीं बोल रही नाश्ता करने की। भोले जी की दुकान में एक एक चाय पी, उतनी देरी में ही यहाँ पे बहुत ज़्यादा बादल लग गए। अब ज़्यादा देर ना ऐसे बैठना भी नहीं है, और जितना ज़्यादा देर बैठे रह जाएंगे तो फिर पता नहीं बारिश वगैरह हो गई तो फिर हमारा चलना ही मुश्किल हो जाएगा। एक दिन में 20 किलोमीटर भी नहीं चल पाएंगे फिर हम। यहाँ पे बारिश हो गई तो यहाँ का पानी बहुत ही ज़्यादा ठंडा, एकदम चस सा लगता है ना। अब नंगे पाँव यात्रा कर रहे हैं तो बिल्कुल भी एहसास नहीं हो रहा है, पता नहीं चल रहा है। कहीं ना कहीं हम इस माहौल में अब ढल चुके हैं नंगे पैर चलने वाले में। तो बिल्कुल भी जितना भी दर्द था वो सारा ख़त्म हो चुका है। कल रात में हमने गीजर चलाया, जो गर्म पानी हुआ था उससे सेकन की पानी की बहुत ही रिलैक्स, बहुत आराम मिला उससे ना। और अब मज़े भी आ रही है नंगे पाँव चलने में। सामने अगर जो आप ये गांव दिख रहे होंगे ये है बैरगांव और ऊपर हनुमानगढ़ी मंदिर है। हनुमानगढ़ी मंदिर के लिए गुमखाल से ही रास्ता जाता है, वो दूसरी रोड जाती है आगे तक ना, 5-1 किलोमीटर आगे जाना पड़ता है। और हनुमानगढ़ी काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है और इस पहाड़ी के चोटी में सही से दिखाई भी नहीं दे रहा है। और लंगूरगढ़ी का ट्रैक इधर से ही जाता है, थोड़ा दूर है इस साइड से ना, वहाँ पे भी काफ़ी चलना पड़ता है। काफ़ी प्यारी खूबसूरत सी जगहों में मंदिर, दोनों मंदिर बसे हैं, तो काफ़ी अच्छा ट्रैक है वहाँ जाने के लिए भी। मैं भैरवगढ़ी मंदिर गया हूँ पर मैं लंगूरगढ़ी मंदिर नहीं गया कभी, तो अगर जो कृपा होगी तो वहाँ भी ज़रूर जाएंगे। इस जगह के जो आसपास के गांव हैं वहाँ के सभी लोग घास लेके अब घर की तरफ जा रहे हैं। 11 बज चुके हैं और अभी भी हम यात्रा पे आगे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। कल से वीडियो वगैरह भी एडिट नहीं हुई थी, तो यहाँ पे 1 घंटा बैठे रह गए और टाइम अभी 1 बजने वाले हैं। बहुत ज़्यादा समय ना हमने यहाँ पे बैठे बैठे अपना वेस्ट कर दिया है। अभी तक तो हम पता नहीं कहीं और ही पहुँच जाते, पर अगर जो आप ये नीचे वाली रोड देख रहे होंगे, यहीं जाना है हमने। हम आए इधर ऊपर की तरफ से और नीचे की तरफ देखेंगे तो रोड कितनी ज़्यादा घूम रही है। यहाँ पे कितने सारे बैंड से बन रहे हैं और एकदम बीच में से सीधा रास्ता होता था हमारे सीधा उस साइड जाने के लिए शॉर्ट हो जाता। और वही अगर जो आप देखेंगे तो यहाँ शॉर्ट का कुछ पता ही नहीं चल रहा है। जितने भी रास्ते हो सकते हैं शॉर्ट वाले, झाड़ियाँ वगैरह बहुत ज़्यादा है, तो रास्ते समझ में नहीं आ रहे हैं। नंगे पाँव ऐसे जा भी नहीं सकते हैं, तो हमें कहीं ना कहीं बाई रोड ही चलना पड़ेगा। शॉर्टकट मारने से अच्छा है, एक शॉर्टकट मारा, पत्थर थोड़ा नुकीले टाइप के है, कुछ भी हो सकता है। थोड़ा सा भी बारीक पगडंडी वाला रास्ता होता तो हम निकल जाते, अब उस टाइप का रास्ता ही नहीं है तो बाई रोड ही चलते हैं। हमारी जो यात्रा थी ऊपर उधर ही कोनों से शुरू हुई थी, काफ़ी ऊपर से। और ये जो टॉप दिख रहे होंगे ये भैरवगढ़ी मंदिर का एकदम हाईएस्ट पॉइंट है। और ऊपर से कितना प्यारा दिखाई दे रहा था और नीचे से कैसा दिखाई दे रहा है। अभी हम यहाँ पे आराम कर रहे हैं और आराम करने के बाद आगे बढ़ेंगे। और वही अगर जो सामने देखेंगे तो यहाँ पे पता नहीं गांव है कि नहीं है, कुछ पता नहीं है, पर एक घर और एक स्कूल दिखाई दे रहा है बस। सुबह से हम बहुत ज़्यादा चल चुके हैं और अभी नगर पंचायत सतपुली यहाँ पे एक दुकान मिली है काफ़ी देर बाद, तो एक एक चाय पियेंगे। बस हमारे साथ ये नहीं होना चाहिए कि हम 1 किलोमीटर आगे गए और दुकान दिख गई, हम वहाँ पे भी चाय पी दे रहे हैं। हमारी थोड़ा आदत भी ख़राब हो चुकी है ना। और दुकान ठीक है यहाँ पे, चाय भी मिल जाएगी और ठंडा पीते हैं अब।
जय बोले कि भाई।
जय भोले की। चाय पानी पीने के बाद आगे की तरफ बढ़े हैं और अभी हम पहुंचने वाले हैं सतपुली मार्केट। यहाँ के पहाड़ भी कैसे हैं ना, एकदम बड़े बड़े पर्वत टाइप के लग रहे हैं अलग से ही। और यहाँ से इस पहाड़ी से दूसरी तरफ का एरिया शुरू हो जाता है, यानी कि अगर जो थोड़ी आगे जाएंगे, शायद अभी हमें भी नहीं पता है, हाँ उस वाली पहाड़ी से दिख सकती है सतपुली, यहाँ से तो नहीं दिख रही है। हाँ पेट सा भर गया, कोल्ड ड्रिंक ही पी थी, कुछ ज़्यादा ही पानी पानी पी दिया हमने। तो यहाँ पे भी दो नदियों का संगम हो रहा है इस जगह में ना।
उस जगह में भी और इस जगह में भी। तो सतपुली रह गया आपका इस साइड में ही। और यहाँ पे पता नहीं, यहाँ से तो दिखाई दे रहा है गेट, कौन से भगवान का मंदिर है पर पता नहीं है। काफ़ी बड़ा मंदिर हो सकता है जिस हिसाब से यहाँ पे रोड से ही बिल्कुल ही एकदम बनाया गया है ना। अच्छा लगा ये देख के, काफ़ी प्यारी जगह है ये भी। सतपुली के साइड में 2-3 बार आया हूँ, बट यहाँ के जो शॉर्टकट रास्ते हैं वो अभी पता नहीं है। यहाँ से ना मेन सतपुली जो मार्केट है वहाँ के लिए एक शॉर्टकट रास्ता भी जाता है, तो वो शॉर्टकट रास्ता अभी हमने देखना है, उसका ध्यान रखना है ताकि हम डायरेक्ट बाई रोड ना घूमे। बाई रोड पता नहीं क्या किलोमीटर पड़ जाएगा, अगर जो डायरेक्ट नीचे चले गए तो बहुत शॉर्ट पड़ने वाला है। बहुत बड़ी मार्केट है सतपुली, तो इस वाली आगे वाली पहाड़ी में चलते हैं, वहाँ से दिखाते हैं आपको। सतपुली जाने के लिए मेन जो शॉर्टकट रास्ता है ये यहाँ से सतपुली गांव की तरफ जा रहा है। तो अभी हम जाने वाले हैं सतपुली गांव। सतपुली मार्केट नीचे है बिल्कुल नदी के पास में, और गांव ऊपर है। सतपुली गांव ऐसे ही बहुत ज़्यादा फैला है और यहाँ से ये एक रास्ता जा रहा है नीचे की तरफ, और ये इस तरफ भी कुछ मकान होंगे उस तरफ के लिए जा रहा है। जो नीचे घाटी में देख रहे होंगे, यहाँ से एक तो प्रॉपर क्लियर दिखाई भी नहीं दे रहा है। नीचे है सतपुली बाजार, तो वहीं जाना है अभी हमें। लास्ट टाइम जब मैंने चार धाम यात्रा की थी तभी भी मैं सतपुली होते हुए गया था। अभी के समय तो पता नहीं चल पा रहा है हमने किस तरफ जाना है, पर जब मार्केट में चले जाएंगे, रोड देखेंगे, तब अंदाज़ा आ जाएगा। वैसे किसी ना किसी को पूछ ही लेंगे। गांव के लोकल रास्तों से जा रहे हैं और यहाँ के रास्तों में देखिए कितने ज़्यादा छोटे मोटे पत्थर है और ये चुप से रहे हैं। रास्तों से नीचे की तरफ जा रहे हैं और सतपुली बाजार देखिए इस साइड से पूरा क्लियर दिखाई दे रहा है। कितना बड़ा बाजार है ना सतपुली। आज के समय में सब जितने भी आसपास के गांव होंगे, गांव के लोग भी कुछ इसी साइड में ही बस चुके हैं, मार्केटों में ही। बहुत भीड़ भड़ाका हो चुका है नीचे की तरफ में। अब गजब दिखाई दे रहा है ना, एक स्कूल कॉलेज और कुछ इस साइड में भी है। ये थोड़ा आगे से देखते हैं, इस साइड से पूरा दिखाई भी नहीं दे रहा है। बड़ा ही गजब का बना है नीचे, शायद मछली पालन भी लग रहा है उधर। बाजार जाने की ये अच्छी बात है कि यहाँ से रास्ता खत्म हुआ और यहीं से शुरू हो गया। कई बार होता क्या कि आगे से जाना पड़ता है, पीछे से जाना पड़ता है, फिर हमें समझ में नहीं आता कि हम कहाँ से शॉर्टकट जाएं। सतपुली बाजार की तरफ जा रहे हैं। कितने प्यारे प्यारे फूल भी खिले हैं रास्ते में, अच्छा लग रहा है ये फूल देख के भी। इतना ज़्यादा दर्द रोड में चलने से नहीं हुआ पाँव में जितना इन पत्थरों में हो रहा है। अब समझ गए हमें कितने खतरनाक पत्थर है ना ये, बहुत ज़्यादा। बोले थोड़ा आराम से चल।
आगे के रास्ते भी डेंजरस होने वाले हैं वैसे ही।
हाँ बोला कह रहा है कि आगे के रास्ते भी ऐसे डेंजरस होने वाले हैं और ऐसे नहीं इससे खतरनाक होने वाले हैं, क्योंकि हम वो अपना लोकल एरिया पड़ने वाला है, तो हम अपने लोकल एरिया को अच्छे से जानते हैं, वहाँ पे शॉर्ट वगैरह हमें पता है।
फिर सीसी मार्ग भी तो है ना, तो वैसे रास्ते मिलेंगे, वैसे रास्ते मिलेंगे।
हाँ ये सीसी मार्ग है भाई, ये देखिए सीसी मार्ग है, इसकी हालत तो बारिश होने की वजह से ऐसी हालत हुई है इसकी। शाम के 5:30 बज चुके हैं और अभी पहुंच चुके हैं हम सतपुली मार्केट में। सतपुली मार्केट में तो हमेशा चहल पहल यहाँ पे रहती है और गाड़ियों का शोर शराबा भी इधर ज़्यादा होगा, इस वजह से ना आवाज़ भी नहीं आएगी कैमरे में।
चहल पहल भीड़ तो खूब है। और यहीं पे एक मंदिर बता रहे हैं, शायद वो यही वाला हो सकता है। तो अपने जो रात की रहने की व्यवस्था पानी है वो यहाँ पे हो सकती है, तो यहाँ पे चल के बात करना पड़ेगा। और हमने जाना है बैजरो, तो हम यहाँ से कल चलेंगे। जो रोड नीचे की तरफ जा रही है वो बैजरो के लिए जा रही है। खूब चहल पहल है, सब हम ही को ही देख रहे हैं। अच्छा लगा यहाँ पे आके सतपुली में। अब यहाँ से अपनी तरफ का एरिया शुरू हो चुका है। जय बोले की। डर भी लग रही है ताऊ जी को देख के। ठीक है, काफ़ी अच्छी जगह है ये। और यहाँ पे अगर जो रहने की व्यवस्था हो गई, और कुछ नहीं चाहिए हमें, बस एक कहीं पे भी हमें या तो टेंट लगाने के लिए मिल जाए या कमरा मिल जाए या कुछ भी मिल जाए। शायद यहाँ पे हनुमान भगवान जी का मंदिर है। और इस साइड में तो कांवड़िया आते ही रहते हैं सतपुली में, तो यहाँ पे ये जानते हैं पंडित लोग, सब जानते हैं, तो वो कहीं ना कहीं हमारी व्यवस्था पानी करेंगे। पर पुजारी जी अभी है नहीं, पूजा चल रही है शायद अंदर, पता नहीं कहाँ गए। पहले देखते हैं, बात करते हैं, उन्हें ढूंढते हैं। छोटी सी तो जगह है, कहीं कहीं होंगे अभी। मंदिर के पुजारी जी से अभी बात हुई, वो कह रहे हैं कि आप यहाँ पे रह सकते हो। मंदिर की जो रहने की जगह है वो खाली यहीं पे ही है और सामने रोड है, यानी कि यहाँ पे रात भर आदमी परेशान रह सकता है। तो इस वजह से ना उन्होंने हमारी एक और बात कराई है, नीचे चौहान गेस्ट हाउस भी है, आप वहाँ पे जाके भी रह सकते हो। तो वहाँ पे हम देख के आ चुके हैं, तो अभी हम वहीं पे जाने वाले हैं अपना सामान लेके। वो इस जगह से ठीक है, वहाँ पे थोड़ा सेपरेट सा हो जाएगा, रोड से अबट है, मतलब ये यहाँ पे तो बिल्कुल रोड पे ही है, वो थोड़ा रोड से दूर हो जाएगा। और रात में मच्छर वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें ये परेशान कर सकती है हम लोगों को। यहाँ पे इस जगह पे हमें रहने के लिए मिल चुका है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है। वही जय बोले कि
क्या जगह बोले?
बैजरो सुने आप जोगीमड़ी, हाँ वक्त उन्हें की हम। तो काफ़ी खुली खुली जगह है यहाँ पे, अच्छा लगा ये देख के ना। ये जो हॉल है ये पूरा हॉल खाली है, तो यहाँ पे रहने वाले हम एक कोने में कहीं पे भी पड़ जाएंगे। यहाँ पे ये अपना रहने की यहाँ पे फुल व्यवस्था हो चुकी है। और यहीं से अगर जो बाहर देखेंगे, ये नयार, ये बैजरों की तरफ से आती है ये नयार ना, ये नदी। और हमने कल इसी साइड से ही जाना है ऐसे करके। अच्छा लगा यहाँ पे, लोकेशन भी काफ़ी मस्त प्यारी है। तो चलिए फटाफट से अभी स्नान करते हैं, फिर स्नान करने के बाद मिलते हैं आपसे। अभी हमारा स्नान भी हो गया और पूजा पाठ भी हो गया, तो अभी खाने का इंतज़ार किया जा रहा है, पता नहीं कै बजे तक आएगा। और आज वीडियो भी नहीं बन पाई, आज वीडियो भी छोटी बनी है, ज़्यादा चले भी नहीं है। ये है वेडिंग हॉल, और कहीं ना कहीं बिना वेडिंग के ही रह गए हम दोनों। <laughs> अरे हम वेडिंग हॉल में रहे। <laughs> रात के भोजन की तैयारियां हो चुकी है। अभी 8 बजे ने और भोजन हमारा बन चुका है। अपना रात्रि का भोजन भी आ चुका है। भोजन खाते हैं और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को एंड भी करते हैं। मिलते हैं ऐसे किसी एक और नए ब्लॉग में, तब तक के लिए take care, good bye. Video पसंद आई जरूर लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। तब तक के लिए बाय बाय। जय भोले की
जय भोले।